Hey guys, welcome back to my new video. Guys आज की वीडियो में बात करने वाले सीएस रैंक के बारे में, मतलब CS Rank Push कैसे करें और इजी तरीके से हर मैच को कैसे जीते, आज सारा कुछ बताने वाले हैं। तो भाई वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना मेरे भाई। तो भाई सीएस रैंक मैच जीतने के लिए इसका रामबाण यूज बताऊंगा आपको गेम के अंदर। वो अभी आप गेम को समझो, आपको करेक्टर को किस तरह से तैयार करना है सीएस रैंक मैच खेलने के लिए, तो आप सारा कुछ समझ लो। इसके बाद चलते हैं गेम के अंदर। भाई अगर आप सीएस रैंक मैच अगर खेलने जा रहे हो तो आपको करेक्टर को किस तरह से तैयार करना है, आपको किस तरह से करेक्टर को रेडी करना है, सारा कुछ आप देख लो, तभी तो आप अच्छे से गेम प्ले कर पाओगे ना मेरे भाई। तो भाई एक्टिव स्किल को रखना है के करेक्टर, आपको तो पता ही होगा कि के करेक्टर से होता क्या है। अगर कोई बंदा अगर आपको डैमेज करता है तो उसकी ईपी एचपी में ट्रांसफ़र हो जाती है। भाई इसका बहुत अच्छा यूज है, ठीक है, तो आपको तो पता ही होगा, ठीक है। आपको सेकेंड नंबर पे हयातो ले लेना है। भाई हयातो का काम ये होता है कि अगर कोई भी बंदा अगर अप डाउन करते हो तो वो बंदा जल्दी ख़त्म हो जाता है, ठीक है। तो भाई थर्ड नंबर पे आप मैक्सिम ले सकते हैं, क्योंकि फास्ट मेडिकेट की बहुत ज़्यादा वहाँ पे ज़रूरत पड़ती है। कभी-कभी क्या होता है, शॉर्ट रेंज में अगर फाइट हो रही हो, अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है तो आपको ये फास्ट मेडिकेट लगाने में काफ़ी मदद करता है मेरे भाई। तो भाई फोर्थ नंबर पे आप कैली ले सकते हैं, क्योंकि कैली आपकी क्या करेगी, आपकी भागने की स्पीड और मूवमेंट स्पीड दोनों आपकी बढ़ा देती है छः परसेंट, तो आपको काफ़ी अच्छा लगेगा गेम प्ले करने में। गाइस गेम स्टार्ट करने से पहले सबसे पहला काम आपको करना है सीक्रेट क्लू को लगा लेना है। इसका यूज गेम के अंदर है, आपको मैं बाद में बता दूंगा वो। गाइस यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको वुकोंग लगा के कंफर्म कर देना है। आप यहाँ पे आप दो दो स्किल का यूज कर पाओगे, के करेक्टर और वुकोंग का यूज। तो हमारे कुछ भाई क्या करते हैं कि बंदे को देखते ही उस पर तुरंत रश कर देते हैं और इस तरह से गेम को पूरा हक देते हैं। तो भाई इस तरह से नहीं करना है मेरे भाई, इस तरह से रश करके नहीं खेलना है, आपको दिमाग लगा खेलना है। मतलब आप फर्स्ट राउंड ही हार जाते हो तो आपका खेल वहीं से ख़त्म हो जाता है भाई। तो आपको सबसे पहले तो आपको फर्स्ट राउंड जीतना है किसी भी तरीके से, तो आपको दिमाग लगा खेलना है। यहाँ पे मैंने लिया है सिर्फ ग्रेनेड और कुछ भी नहीं लिया भाई। यहाँ पे मेरे पास अच्छी खासी गन भी नहीं है। तो भाई यहाँ पे हम लोग सीधा निकलेंगे कवर की तरफ, देखेंगे बंदे आसपास है कहाँ पे, ठीक है। तो आपको जैसे ही बंदा दिखता है तो उसकी तरफ घुमा के एक ग्रेनेड करना है। अगर आपने सही टाइम देख के ग्रेनेड किया है तो वो बंदा नॉक हो सकता है। अगर नॉक भी नहीं होता है तो आपका टाइमिंग सही है तो उसको कुछ ना कुछ तो डैमेज पड़ेगा ना मेरे भाई। अगर वो नहीं भी नॉक होता है तो आप छोटी वाली गन से उसको मार सकते हो इजी तरीके से, क्योंकि वो दस बीस का डैमेज तो आराम से दे देती है छोटी वाली गन। तो भाई इस तरीके से आप फर्स्ट राउंड को आराम से निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है मेरे भाई। तो भाई अब बात आती है सेकेंड राउंड की। सेकेंड राउंड पे तो कुछ लोग यही कंफ्यूज होते हैं कि गन कौन सी लें। तो भाई गन लेने का सिंपल सा तरीका आपको बताऊं, कुछ लोग भाई जिनको पता है मैं उनके लिए नहीं बोल रहा हूं, जिनको नहीं पता है मैं उनके लिए बता रहा हूँ, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, आपको एरिया देख के गन को लेना है, आपको देखना है एरिया कैसा है। अगर आपको अगर एरिया अगर लॉन्ग रेंज का लगे तो आप लॉन्ग रेंज की गन लो, अगर शॉर्ट रेंज की लगे तो आप शॉर्ट रेंज की लो, मतलब ज़्यादा दूर की फ़ाइट हो तो आप लॉन्ग रेंज की ले सकते हो, अगर शॉर्ट रेंज की है तो आप अपने हिसाब से समझ के गन को ले सकते हो मेरे भाई, ठीक है। भाई आपको ये पहले चार चीज़ें नहीं मिलती होंगी गाइस, जब से आपने सीक्रेट क्लू लगाया तब से आपको ये चार चीज़ें मिली हैं। तो भाई इनका क्या क्या यूज है, किस तरह से इसका यूज होता है गाइस, आपको मैं सारी चीज़ें बारी बारी बताऊंगा। गाइस अगर आप इसको लेते हैं तो आपको जब भी कोई बंदा डैमेज करेगा तो आपकी एचपी होगी जो फास्ट इंक्रीज होगी और इजी तरीके से आप सामने वाले बंदे को मार पाओगे। गाइस अगर आप ये वाली चीज़ लेते हो तो आपको तो पता ही होगा कि आपकी स्पीड काफ़ी तेज़ हो जाएगी और फास्टली मूवमेंट करके उस बंदे को आप फिनिश कर सकते हैं। भाई अगर आप इसको लेते हो तो आप पूरे स्क्वाड को एचपी दे सकते हो। मेरे भाई अगर आप इसको लेते हो तो आपको दो की जगह तीन मेडिकेट मिलेंगे, जो भी काफ़ी अच्छी चीज़ ये भी है मेरे भाई। मतलब कि इन सभी चीज़ों का यूज करके आप एक अच्छी खासी फाइट कर सकते हो मेरे भाई। गाइस कभी-कभी क्या होता है कि जब कभी हम गन को ज़्यादा देर तक फायर करते रहते हैं तो गन रिकॉइल होना स्टार्ट हो जाती है। तो गाइस स्कोप ओपन करके आप इजी तरीके से उसको मार सकते हैं। तो भाई आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं और वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना भाई। तो चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय फिनिश मेरे भाई।